हाई लो आफ दीवन वेल्कम टू माई चैनल तो आज की इस वीडियो में हम पिलेट की मदद से माक्स बनाना सिखाएंगे तो चलिए सुरू करते हैं तो इसके लिए देखिए हमने सिंगर कपड़ा दिया है और यह कपड़ा हमारा सूती है कॉटन का और इस तरह की हमें एक पलेट ले लेनी है गोल और दोस्तो इस पिलेट की चोड़ाई हमारी आच इंच है तो अब हम इसमें निसान लगा लेते हैं गुलाई में इस तरह से द फोल्ड करेंगी और यहां से कटिंग कर लेते हैं फिर हम एक बार और फोल्ड करेंगी और यहां से भी कटिंग कर लेंगी तो इस तरह से हमारी चार पीस कटिंग हो गए है तो अब हम क्या करेंगे दो पीस लेंगी और जो हमारी गुलाई है महाँ पर इस तरह से सिलाई कि आप लोग लाइकन ना बोल जाते हो तो प्लीज इस वीडियो को लाग भी कर देना और सेम ऐसे हमें दूसरे पीश में भी शिलाई लगा लेनी हैं तो हमने दूसरे पीश में भी शिलाई लगा लिए तो अब हम क्या करेंगे इसकी सीधी साइट उपर रखेंगी और इस बाले पीश की सीधी साइट हम नीचे रखेंगी और अच्छे से मिला लेंगी और मिलाने के बाद हम यहां से सिलाई लगाएंगी आदा इंच की दूरी पर हमें सिलाई लगा ले नहीं हैं तो इस तरह से देखिए हमने गुलाई में चारो साइट में सिलाई लगा ली है और यहां पर देखिए हमने सिलाई नहीं लगाई है यहां इसे हम इसको सीधा करेंगी तो इसको इस तरह से सीधा कर लेते हैं तो इस तरह से देखिए हमने इसको सीधा कर लिया है तो अब हम इसमें पट्टी लगाएंगी तो देखिए मैंने पट्टी ली है और यहां पर हमने इस पट्टी की लंबाई साड़े 17 अंच लिये और चोलाई में हमारा देखिए दो इंच है इस तरह से तो अब हम क्या करेंगे इस पट्टी को इस तरह से फोलड करेंगे और यहां पां सिलाई लगा लेंगी बिल्कुल किनारे पर हमें शिलाई लगा लेनी है तो इस तरह से हमने सिलाई लगा लिए और यहां से इसको सीधा करेंगी और जो हमने सिलाई लगाई है उसको हमें इस सेंटर पर रखके प्रेस लगा लेना है और इसी तरीके से हम इस मार्क्स में भी प्रेस लगा लेंगी तो देखिए इस तरह से हमने पट्टी में भी प्रेस लगा लिए और ज इस तर से यहां पर लगा लेंगी और लगाने के बाद हम इस पट्टी के अंदर इस तर से डाल लेंगी फिर हम पिन को लिकाल देंगे और इधर की साइट से लाई लगा लेंगे इससे अमारी इलास्टिक नहीं लिक लेगी तो हमने एक तरफ से सिलाई लगा लिए यहां पर सपाई के साथ कटिंग कर देंगी और सेम ऐसे हमें दूसी तरफ भी सिलाई लगा लेना है तो इस तरह से हमने दूसी तरफ भी सिलाई लगा लिए तो मारी देखिए पट्टी तयार हो गई है तो अब हम क्या करेंगे, मांक्स को लेंगी людей, जो मारा कवनर के जीए उसको थोड़ा सा कम से कम, कप्प्डी को अंदर की तॉर डेंगे, और इस तरह से, इस पत्ती को लेंगी और इसके, रखेंगए, और ओपर की साइट एक दाब शिलाई लगा लेंगी यहांपर दो-टीन स लगालेनी है तो इस तरह से अमनी एक तरफ से से लगाली है और से ऐसे हमें दूसरी तरफ भी शीलाई लगा लेनी है जो मारा कोनर है उसको हमें आदा इंच अंदर की तरफ कर देना है दूसरी तरफ कि पत्ती को इसके अंदर इससे सिलाई लगा लेनी है तो इस तरह से देख हमने गुलाई में शिलाई लगा लीई है और माक्स सिलक त्यार हो गया है देखी बहुत ही आसान तरीके से हमने प्लेट की मदद से माक्स बनाना सिखाया है तो मेर्द करती हूं कि आपको वीडियो जरूर पसंद आयोगी पसंद आये तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूले और बैलाकन को भी दबा दे जिससे हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंश सके और मैं मिलती अपनी नक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई